Hello friends, welcome to VUSport match preview. और इस वीडियो में हम प्रीव्यू करेंगे यूएफए Euro Qualifiers का मैच जो कि खेला जाएगा between Netherlands and Ireland. Friends, दोनों ही टीम ग्रुप बी में है और आप जैसा कि जानते हैं कि top two teams directly qualify करती हैं यूरोस के लिए। तो नीदरलैंड्स के लिए मैच काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि आप जानते हैं फ्रांस ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है फर्स्ट स्पॉट से। सेकंड स्पॉट पे नीदरलैंड्स है। इस ग्रुप में छः मैचेस में बारह पॉइंट है, दस गोल स्कोर, सात गोल कंसीड किए इन्होंने। अच्छा अटैक है, डिफेंस थोड़ा सा कंसर्निंग है बट स्टिल ओवरऑल एक बहुत ही अच्छा टीम कॉम्बिनेशन है इनका। ये मैच इनके लिए फ्रेंड्स इसलिए इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि इनके पीछे ग्रीस है जो कि थर्ड पोजीशन पे ही है ट्वेल्व पॉइंट्स पर। ऑल्दो नीदरलैंड्स ने लास्ट जब इंटरनेशनल विंडो हुई तो उसमें ग्रीस को हराया था, बट स्टिल वो लोग स्लिप अप नहीं कर सकते क्योंकि अगर आज नीदरलैंड्स हारती है तो उनको वन गेम का जो एडवांटेज ओवर ग्रीस वो चला जाएगा और फिर उन्हें इनडायरेक्ट पाथवे के थ्रू जाना पड़ सकता है। इसलिए नीदरलैंड चाहेंगे कि वो इस मैच में जीत कर ही अपना क्वालिफिकेशन सुनिश्चित करें। और आयरलैंड की बात करें फ्रेंड्स तो वो यूरोज़ में क्वालिफाई नहीं कर सकती डायरेक्टली, फोर्थ पोजीशन पे है, सेवन मैचेस में छः पॉइंट्स हैं। तो हमें लगता है कि इस मैच में नीदरलैंड्स फेवरेट होगी जीतने के लिए एंड वो काफ़ी अच्छा कर सकते हैं इस मैच में। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन देंगे स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स और पिक्स, और आपको बताएंगे कुछ ऐसे प्लेयर जो आपको आपकी टीम बनाने में हेल्प कर सकती है small league point of view से। इसके साथ ही फ्रेंड्स अगर आपको और भी टीम्स चाहिए तो आप VUSport App चेकआउट कर सकते हैं। वी क्रेडिट्स का यूज़ करके आप टीम्स देख सकते हैं। कैसे वी क्रेडिट्स का यूज़ करें आइए चलिए जानते हैं in a very short video.
VUSport की ऐप पर फुटबॉल मैचेस की फैंटेसी 11 देखने के दो तरीके हैं। नंबर वन, होम पेज पर मैचेस पर क्लिक कीजिए। अपकमिंग में जिस फुटबॉल मैच का फैंटेसी 11 आपको देखना है उस पर क्लिक कीजिए। दोनों टीम्स की लाइनअप्स आने के बाद आपको दो प्लान्स दिखेंगे, view plans and unlock this match. अगर आपको इस मैच का फैंटेसी 11 देखना है तो आप पांच वी क्रेडिट्स यूज करके देख सकते हैं। ना सिर्फ फैंटेसी 11 बल्कि VUSport Football टिप्स भी आपको मिलेंगे सेम फाइव वी क्रेडिट्स पे। फैंटेसी प्रीव्यू वैसे भी फ्री है हर मैच के साथ। व्यू प्लान्स पर क्लिक करेंगे तो आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं which can be monthly, yearly और लाइफ टाइम। दूसरा तरीका है आप होम पेज पर डायरेक्टली फैंटेसी 11 पर क्लिक कीजिए एंड जिन मैचेस के लाइनअप्स आ गए हैं वो आपको अपकमिंग में दिख जाएंगे। जिस फुटबॉल मैच का फैंटेसी 11 देखना है उस पर क्लिक कीजिए, आपको फिर से दिखेंगे दो ऑप्शंस। आप पांच वी क्रेडिट्स यूज करके फैंटेसी 11 देख सकते हैं। वैसे भी आपके first five teams are on us, come explore now.
तो फ्रेंड्स अब आपने देख लिया है in this very short video कि आप वी क्रेडिट्स का यूज़ करके कैसे VUSport पर टीम्स अनलॉक कर सकते हैं। तो go and check out now. अब चलिए चलते हैं सीधे हम अपने बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन पर for the UEFA Euro qualifiers match between Netherlands and Ireland.
फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कॉम्बिनेशन हमने नीदरलैंड्स को बैक किया है, सात प्लेयर्स उनके लिए हैं। डिफेंडर हमने वर्जिल वैन डाइक और डेली ब्लिंड को लिया है। हमने स्टीफन डिवराय को ड्रॉप किया है, वो सेंट्रल सेंटर बैक की पोजीशन में खेलेंगे, आप चाहें तो उन्हें भी कंसिडर कर सकते हैं। नीदरलैंड्स का डिफेंस बहुत ज़्यादा ट्रस्टेबल नहीं है। ऑल्दो फ्रेंड्स, हम एक बात बताना चाहेंगे कि वर्जिल वैन डाइक का ये सीज़न में फॉर्म अभी तक बहुत ही अच्छा रहा है लिवरपूल के लिए, वापस से वो पुराने वर्जिल वैन डाइक की तरह लग रहे हैं। और डेली ब्लिंड इस समय जिरोना में एक लेफ्ट बैक की तरह खेल रहे हैं और उनका भी फॉर्म काफ़ी अच्छा रहा है। बट क्या वो लेफ्ट सेंटर बैक पोजीशन में उसी रोल में अच्छे से फ्री कर पाएंगे, ये एक सवाल है जो आपको अपने से पूछना पड़ेगा। लेकिन रिलायबिलिटी के टर्म्स फ्रेंड्स अगर हमें रेट करना हुआ तो वर्जिल वैन डाइक और डेली ब्लिंड आपके लिए काफ़ी सेफ चॉइस होंगे। अगर इस मैच में फ्रिम्पोंग स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स, जिसकी एक्सपेक्टेशन थोड़ी कम है, तो वो आपकी टीम के लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। उन्हें स्मॉल लीग में तो लीजिएगा ही लीजिएगा। ग्रैंड लीग में आप आउटसाइड चॉइस है, उन्हें कैप्टनसी भी कर सकते हैं क्योंकि ये out of position wing back की तरह खेलेंगे, ऑपरेट करेंगे। और हमें पता है कितने अटैकिंग है। Bayer Leverkusen one of the most exciting teams है इसमें वर्ल्ड फुटबॉल में, वहाँ पे वो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं। आयरलैंड से फ्रेंड्स हमने नेट कॉलिंस को ले, यहाँ पे आप थोड़ा टिंकर कर सकते हैं। आप दारा ओशिया को भी कंसिडर कर सकते हैं अगर आपको लेना है। नेट कॉलिंस के पास ब्रेंटफोर्ड के लिए जो खेलता है हमें लगता है थोड़ा ज़्यादा एक्सपीरियंस और he is the better defender, इसलिए हमने उनको लिया है नेथन कॉलिंस को। अगर शेन डफी स्टार्ट करते हैं, शेन डफी को आप लेना चाहते हैं तो उन्हें ले सकते हैं। अगर आपको अटैकिंग थ्रेट के लिए कोई डिफेंडर चाहिए तो आप मैथ्यू डोहर्टी को ले सकते हैं, जो फॉर्मर स्पर्स प्लेयर हैं, इस समय वुल्स में हैं, एटलेटिको मैड्रिड में भी खेल चुके हैं। यदि हम मिडफील्ड की बात करें तो हमने आयरलैंड से ब्राउन और कलेन को लिया है। कलेन फ्रेंड्स आपको पता है बर्नली के लिए खेलते हैं। ब्राउन भी फ्रेंड्स आपको एक अच्छा mixture of attacking and defensive points दे सकते हैं। कलेन आपको थोड़ा सा ज़्यादा अटैकिंग थ्रेट देंगे, बट दोनों आपकी टीम के लिए इंपॉर्टेंट पिक बन जाएंगे। इस मैच में फ्रेंड्स जब बॉल नीदरलैंड्स के पास ज़्यादा रहेगी तो इन दोनों पर रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी बॉल विन करना, तो आपको टैकल इंटरसेप्शन के अच्छे पॉइंट्स या दे सकते हैं। अगर हम नीदरलैंड्स पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो हमने डेंजल डम्फ्रीज को लिया है। फेडरिको डिमार्को के साथ इनकी पार्टनरशिप इंटर में काफ़ी अच्छी चल रही है। बहुत ही अच्छा right wing back slash left wing back duo ये निभा रहे हैं इंटर के लिए। डिफेंसिवली थोड़े से अस्ट्यूट नहीं है, बट आगे जाते हुए अटैकिंग वाइज ये बहुत ही अच्छे डिफेंडर हैं, तो आप इन्हें ज़रूर attacking return point of view से कंसिडर कर सकते हैं। फैंटेसी ऐप्स पर ये मिडफील्डर लिस्टेड हैं, तो आप इन्हें मिडफील्डर की तरह ट्रीट करिएगा। इनफैक्ट फ्रेंड्स आप इन्हें एक ऑफेंसिव अटैकर की तरह ट्रीट करेंगे करिएगा, जो राइट हैंड साइड से आगे जाते हैं, क्रॉसेस डालते हैं और बहुत ही अच्छे पिन पॉइंट डिलीवरीज देते हैं। और हमारे बाकी दो चॉइस होंगे हार्टमैन और जावी सिमंस। पहले फ्रेंड्स हार्टमैन की बात करें, ये भी मिडफील्डर लिस्टेड है, बट ये एक लेफ्ट विंग बैक पोजीशन में खेलेंगे इस मैच में, तो ये आपकी टीम के लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। इनका थोड़ा सा फैंटेसी पोटेंशियल ज़रूर कम होता है क्योंकि ये मिडफील्डर लिस्टेड है, बट स्टिल ये आपको बहुत ही अच्छे फैंटेसी पॉइंट्स दे सकते हैं क्योंकि काफ़ी एडवांस पोजीशंस में ऑपरेट करेंगे।
अगर आपको सेफ जाना है तो आप हार्टमैन को निकाल के अपनी टीम में जो भी दूसरा मिडफील्डर खेलेगा, जैसे एक्सपेक्टेशन है कि शाउटन, जर्डी शाउटन इस मैच में खेल सकते हैं, तो आप उन्हें अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हैं। मैट स्वाइफर जो कि एक काफ़ी हाईली रेटेड यंगस्टर हैं, फाइनूड में ही खेलते हैं, हार्टमैन के टीममेट हैं, आप उन्हें भी अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हैं। ये सब friends grand league point of view से ऑप्शन है। और टिजानी राइंडर्स जो फ्रेंकी डिजोंग जैसा रोल निभाते हैं एसी मिलान में, उन्हें भी आप कंसिडर कर सकते हैं। सो ये दो तीन ऑप्शन है फ्रेंड्स जिनके बीच में आप टिंकर कर सकते हैं अगर आपको अपनी टीम बनानी है और ग्रैंड लीग के कुछ पिक्स चाहिए। अगर हम फ्रेंड्स वाइस कैप्टन की बात करें तो हमने जावी सिमोन्स को लिया है, फॉर्मर लामासिया प्रोडक्ट। पीएसजी में काफ़ी अच्छा था, पीएसजी से जब ये लोन पे गए लाइप्जिग में, वहाँ काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, गोल स्कोर कर रहे हैं, यूसीएल में गोल स्कोर किया, असिस्ट दे रहे हैं, चांस क्रिएट कर रहे हैं, डिफेंसिव वर्क रेट में हेल्प कर रहे हैं, टैकल इंटरसेप्शन पॉइंट्स दे रहे हैं। बेसिकली फ्रेंड्स फैंटेसी से आपको हर रेवेन्यू से पॉइंट दे रहे हैं और हमें बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप इन्हें डायरेक्ट कैप्टनसी भी देते हैं। इनफैक्ट अगर आप ग्रैंड लीग की टीम्स बनाएंगे तो उसमें जावी सिमोन्स पे कैप्टनसी पे भी ज़रूर पंट लीजिएगा। ये हमारे फाइनल चॉइस होंगे। मिडफील्ड से अगर हमें रेट करना हुआ तो नंबर वन जावी को हम रेट करेंगे, नंबर टू डमफ्राइज को रेट करेंगे, and then maybe someone like Hartman या शाउटन या मे बी राइंडर्स आप कंसिडर कर सकते हैं। फॉरवर्ड लाइन से फ्रेंड्स हमने दोनों नेदरलैंड्स के अटैकर को लिया है, कोडी गैक्पो और वाउट वेगहॉर्स्ट। गैक्पो फ्रेंड्स अभी रिसेंटली लिवरपूल के लिए उतना नहीं खेले हैं, थोड़ा सा अप एंड डाउन फॉर्म है, बट जब भी वो डच टीम के लिए खेलते हैं काफ़ी अच्छे फॉर्म में रहते हैं। वर्ल्ड कप में हमें पता है इनकी फॉर्म काफ़ी अच्छी थी, कैप्टनसी दिए हैं हमने, काफ़ी रिलायबल प्लेयर है अंडर रोनाल्ड कोमन जो कि इस समय नेदरलैंड्स के मैनेजर हैं। गोल स्कोरिंग पोटेंशियल रखते हैं। एक डायमंड फॉर्मेशन में अगर नेदरलैंड्स उतरती है तो उसमें कोडी गैक्पो का भी रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, डायरेक्ट गोल थ्रेट ऑफर करते हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। और हमारे सेकंड पिक है Wout Weghorst, former Manchester United Burnley player, इस समय हॉफेनहाइम में है, अच्छा गोल स्कोरिंग पोटेंशियल रखते हैं। अगर ये अच्छा नहीं करते हैं फ्रेंड्स तो ये सिक्सटी सिक्सटी फाइव मिनट्स में सब्सिट्यूट हो सकते हैं, तो अगर आपको रिस्क लेना है तो आप वाउट वेगहॉर्स्ट को ड्रॉप कर सकते हैं, उसकी जगह आप एक एक्स्ट्रा डिफेंडर सच एज डम डिवराई को कंसिडर कर सकते हैं। बट फ्रेंड्स हमें लगता है कि आयरलैंड का डिफेंस बहुत खास नहीं है, तो इसलिए ये दोनों में से एक प्लेयर स्कोर शीट पर।